आजना लेक्चेर मां आपने स्लिव कटिंग वी से समझवानुँछे तो अहीं आपने जे डाप्टिंग आपेलुछे ते प्रमाने आपने तेना थियरी ना पेज साथे राखी ने स्टेप बाई स्टेप समझीने मार्किंग करता रहीवानुछे तो सब्ति पेला कापड मां स चार फोल्ड थाई जसे एक बे त्रोण ने चार परन्तु ध्यान दाकू आरेते उप्रा छापड़ी फोल्ड होवा जरूरी छे जो आ कापड उन्दू वोई तो अहिया उपड़नु कापड पन उन्दू होवा जरूरी छे एनो मतलब ए कि अंदर ना बन्ने कापड साम सामे स करिंकन मतल्यूरम उन्दूर्यप ना बन्तु आरेते नुर्ण होवा जरूरी ल?". स्लीव कटिंग मार्टेनु थियरी नुपे जात्मा लेलो अने तेमा पेला नमबर नुझे स्टेप लखेलो चे सव प्रत्थम निचेनी तरप सिधु मार्क करू तो तेने डाप्टिंग मा समझे अहीं लखेलो चे एक नमबर सिधु मार्क आ कटिंग मार्क चे एले अहीं पन आपने या जम्रा तरप जे निच्चे नी तरप मार्क बने छे त्यां एक सिद्धु मार्क करवानू छे त्ये पच्छी बेर नंबर मां लखेलू छे कटिंग मार्क करेलू छे त्यां थी के फाइट नाम आपनू मार्क करीने सिद्धु मार्क करवू तो अहीं बे नंबर माँ छे केपाइट हवे केपाइट एले आपने बाईनों जे आर्मोर लंबाई कहिए तेज केपाइट केवाई जैने बाईन गाड़ो पन गणा लोकों कहता होई छे आ रिते आपने एने प्रोफेशनल बाईसा माँ केपाइट सब्दनों उप्योक करवो अने एरिते आपने समझ वू तो जैरे केपाइट बोले तेरह समझेले वू कि अहीं बाईना जे आर्मोर लंबाईनी वाद थती छे हवे केपाइट विसे आपने उधालन द्वारा समझे तो अहीं लखेलो छे के बाईनी केपाइट माटे अलग-अलग मापने उधालन द्वारा समझे अपरचेस ना बोडी माप माँ जारे जेतलू लूजिंग नाके और जे माप रेडी बने तेनो दस्म भाग करवा नोई छे और तेज बाईनी केपाइट बने छे एनो मतलब तमे टाइट फिटिंग पेरोँ छो तो चेपाइट अलग बने फे एना है थी थोड़र लूज पेरो चो तो चेपाइट अलग बने फे य हम जारं पर तो होजूपाल लूज पेरो बहाँ नीपे प possibilities को भी पाइट पन वती रहे से जट्लोग है जट्लोव फिटिंग पेरो इचाम लेश पेरो इचाम लेश ओ पॉतव नाम का ब्लाुजा। तो स्लिवने के पाइट अलग Wattsican rays süर्ट मतफित चानल पनावत अधोल्ग Independence तो निचंझे 양सों बनते के लिवाएटis बन्द शे, तो एम अहीं उदान द्वारा समझावेलू छे, कि जबो पात्रिस मा तमें 0 लूजिंग नथी नाखता, तो पात्रिस अज रही छे, तो पात्रिस भाग्या 10 करें, तो शाड़ात्राणी बाईनी क्या पाइट बन्ने छे, आ क्या पाइट एटले, यहां जे कटिं पात्रिस भाग्या 10 बाईनी क्या पाइट बन्ने चे, आम समझावेलू जे तो एक पाइट मन्वा एम थाए, कि एक पाइट माट्रे सुँ थाई जवानू, कि आम ते माप थाईए तो पन नहीं, आपने पोफेश्णल लेवल पर सिखी रही आछी है, तो आपने कई पन चल पन चलावानू नथी, तो पची कि एक पोईंट नूम आपता प्रे चलावी सक्के ज नहीं, अने जो तमे चाल से, दोड से, आवा सब्दों नो प्रेयोक करशो, तो पची तमारू कटिंग पन ए रितनुज थसे, परन्तो जो तमे माप आप आवियो ए जे चे तमे चाल सो, तो तमारू कटिंग ओटोमेटिकली परफेक्ट थसे, तमे पन पोटे एकदम प्रोफेशनल मास्टर बनी जाशो, ते पची नूम आप छे कि 35 प्लस लुजिंग ना क्यो होई, तो 37 माप बने, तो 37 भागया दर्च करिये, तो 3.63, तो अहीं आपरे 3.55 लई सक्ये, तो ए सम 38 भागया 10 करिये, तो 3.63, तो 34 मा लखेचे, 3.55 लेऊ, तो 37 पहला एना डाप्टिंग माँ समझिए, तो अहीं आ लखेलू छे बेन नंबर क्या पाइट, क्या थी जाथी कटिंग मार्क छे, तो अहीं थी समझिए, तो 3.55 एटले के पोना 4 लेच क्ये पाइट छे, तो अही तो 3 नंबर न माप समझे, तेमा लखेचे 0.56 अथो 0.25 एटले कुर्टी कटिंग माटे अहीं नू जे मार्जिन नू माप आपियो, तो अहीं पन स्लीव नू जे जबान जवान नू छे, 0.25 अने 1 पोन एटले माप ने मार्क करी जेवू, आ एक सिलाई मार्क बने छे, हवे 0.25 अने 1 पोन आप लिजू छे, तो त्यां थी आपने 2 नी लंबाई नू मार्क करवानू छे, तो 2 नी जे लंबाई छे 4 इच, तो अहीं पन समझे, कि आ एक सिलाई मार्क बने छे, सिलाई मार्क बने लिजली छे, तो अहीं पन आपने 2 नी लंबाई नू मार्क लेवानू अने अहिया एल सेप स्केल नो उप्योग करी ने अहिया फोल पार तरफ मेडवी ने एक सिध्यू मार्क करी देवानू ते पची 5 नमबर मार लख्यो छे तम्मारे 0.15 एक जेटलू वाडवानू मार्जिन राखू होई तो वाडवानू मार्जिन अहिया आपने एक स्टा एक इच राखिये कोई वधारे पन राखता होई कोई उच्छू राखू होई जो आपने पाइपीन मुक्यो होई डायरेक् 0.25 एक जेटलू मार्जिन नू दबान राखता होई जे परन्तु अहिं आपने डायरेक्ट वाडवानू मार्किंग करवू छे एटले एक इच नू आपने दबान लेशू अहिया सिद्धु मार करी देवू पच्छी 6 नमबर मा लख्यू छे बाइनी मोरीनू माप करवू अने मार्जिन नू माप अलग थी राखो मार्जिन नू माप एटले आपने पूर्तिमा अहिया सवाई इच नू दबान लेदेलू छे तेज मार्जिन आपने बाइन माप पन राखवानू छे जी अहिया समझावेलू छे तो अहिया आपने बाइनी मोरीनू माप छे साड़ अलगती मार्क करी जिवानू छे हवे आगर नो स्टेप समझे तेमा लख्यू छे साथ नम्बर मा कुर्ती मा आगर नो आर्मोर राउंड सवा आठ हीच छे सवा आठ मा थी 0.25 हीच माइनस करवा थी 8 हीच माप आवशे हवे आठ हीच ने क्ये पाइट नी लाइन करे लिछे तेमा थी 0.25 हीच माइनस करवानू छे एडले ए माप बन से 8 हीच हवे ए 8 हीच ने क्या मार्क करव। ते अहिए समझावीच छे अहिए फोल्ड पाट थी आ रिते मेजटेप राखी देवाने छे, हवे अहिया जोओ, आ बाईनी जे केपाइट छे, ते लाइन उपर आपने मेडवता अहिं आठीच न मार्क करवानू छे, तो अहिया जोओ, अहिया जेम 6 इच माँ पावियो छे, आ साड़ा छावियो, साथ आवियो, साड़ा साथ आवियो, यहम अहिया आठीच माँ पावियो छे, ता फोल्ड पार्थी जे आठीच माँ पावियो, के पाइट पर एरीचेज अहिया आपने मेडवानू छे, तो अहिया कोर्नर उपर मेजटेप राखी देए, अने अहिया ज मार्जिन छे ते सवाईत नी जग्याए डोट थाई जत्तू होई छे अवे अहीं आठी च्वाड़ू जे माप छे तेने अपने एक सिधू मार्ग करी जेवू जे महियां एक मार्गिंग करेलू छे ते पचिनो स्टेप छे साथ बी हवे आ मापने बाईनी मोरी ना माप सते ज जोइन्ट करे देवाना है औहां समझ ए सवाईच एसले आपने हमेशा आरीते समझ वानू अहीहां आपने सवाईच नहीं शमंझुका याए सवाईच ये तो ये किच आवी जे तो आपने एने उद्लस्यां द्वारा समझ रोगां ये जोगुरक n you जोगा ऑने एक सबीर weiling बस एटलू ज आपनने मार्जिन मड़े छे, पर नतु आपने कुर्ती मा अहीं सवा इच मार्जिन राखेलू छे, तो पछे 22 जोरती वक्ते पन अहीं सवा इच माप ओवू जरूरी छे, तो आपने आ रिते ज हमेशा सवा इच कि दो डिज अर दो इच तमे जे रिते कालू छे के अहीं ठोडू क्रोज कटिंग करवू, आ रिते हवे आगनों स्टेप समझे तो लख्यू छे, अवे आँठ हीच नू अर्जू करीने मार्क करवू, एल्ले 8 पागिया 2 बराबर 4, तो यहां जो आँठ हीच नंबर मा लखेलू छे, तो तेनू आपने यहां अर् जुमाप थाई जसे, पची लख्यू छे, अने 8 बी, आ मार्क थी उपणनी तरफ 0.5 ती 0.5 ती रिच नू अंतर राखी ने मार्क करवू, तो जो आँठ बी एटले, अहीं नू जी माप थाई उँछे, तो त्या थी 0.5 ती रिच उपर, एटले आपने 0.5 ती रिच मार्क आँठ हीच ने 5 बागा कार करीशू, तो 1.7 माप आउशे, 1.7 एटले 2 अने 1.8 हीच ने 5 बागा कार एटले 8 बागया 5 करीए, तो 1.7 जवाब आवे, तो एनने आपने केलकिलेटर द्वारा समझे, 8 बागया 5, तो जवाब आवे छे 1.7, तो जेम आगर समझावे तेम, अह 6 पची 0 बतावता नथी, जो 1.0 छो, एम माँ पावियो होई, तो 1 अने 1 पॉइंट समझू, पर नतु 1.6 पची 0 नथी आवे, एटले 1.7 एम समझू, एटले आपनी मेजर्टरिप्ट नी भासा माँ, 12 अने 1 पॉइंट गण आशे, क्यांके 12 एटले 1.5 थायू, अहिया पो 10 नमबर माँ समझावू छे, क्या अहिया थी, आपने 2 पॉइंट नू मार्क करी जेवानू, ते पची 10 नमबर माँ लख्यू छे तेम, हवे आ त्रोणई मापने मेडवी ने स्लीव स्केल सेफ थी मार्क करवू, आ पाचर नो आर्मोल सेफ छे, हवे त्रोणई सेफ एटले 9B थी 8B एटलेकाईू, कि अहिया नू जे मार्क थायू छे, ते त्या थी, आहिया जे 8B छे एटलेके, आ और ते पच्छी लख्यू छे 8B थी 7B, तो अहिया आपने स्लीव स्केल ना सेफ थी आर्मोल सेफ करवानों छे, तो अहिया आपने स्लीव नी स्केल लई लेवानी अने आ 3 मापने मेडव आना छे, अवे जोईए, जोव, अहिया आरीते मेडवी ए, तो आ एक अने आ 2 माप मड़े छे, पन 30 माप मड़ितू न थी, तो आपने स्लीव ने ए प्रमाना सेफ करवानी छे, अहिया निचे नी तरप लई जईए, तो आ जे स्केल ने आरीते सेफ क अवे आगा नों स्टेप समझे अग्या नमबर, तेमा लख्यू छे, आगा ना आर्मोल माटे, एक पॉइंट साइट ही जे पाचाना आर्मोल नों मार्क अहिया करेलू छे, ए मार्क थी 0.50 थी 0.35 रिच्णा अंतर पर अंदर नी तरप मार्क करू, अंदर नी तरप एटले तमारे मार्क करी देऊ, पची छेलो स्टेप छे बार नमबर, आगर ना आर्मोल सेप माटे नमबर अग्या थी आठ अने 8 थी 7 बीपर करेला मार्क ने मेडवी ने સ્લીવ સ્કેલ સેપથી મારક કરવું આ આગાનો આરમોલ સેપથ છે નંબર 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 आर्मर दावन नो मार्क करवानूँछे हवे अहीं जे डाप्टिंग मा आप Kollegen करी जिजेलूछे हवे आ बदवु टोटल मार्किंग हैई घयेऊँ हवे अपने अहीं कटिंग करीच करीच छाए अहीं स् लिवानी मोरीनों माब 12 लखिजेऊ कि जारे आपने स्टीच करवा बेशे तेरे आपने फरीजवार डाप्टिंग मां आप जोवू पड़े नहीं हवे थीरी मां समझे तो लख्यू छे बदामा बरोबर होई तो कटिंग नी सरुवात करवी टो एया दीदे ते हवे आपना बदामा परफेक्ट छे तो आउया जे रिते तमने समझाव यू ये दीदे आपड़ अलग अलग जिय शाइज छे 34, 38, 34, 42 नतर चुम्मालिस ते बद्धामा तमारे आरिते सोर स्लीव नू मार्किंग करवानू छे औने कटिंग करवानू छे औने इने स्लीव कटिंग करवानी तमारे भरपूर प्रेक्टिस करवानी छे हवे आपने यहां कटिंग करवानी सरवात करिये सवथी पेला निचेनी चरफ कटिंग करी ने अहीं आरिटे कटिंग करवू ती पछी चाराई पाटने पाचन आर मोल्थी आपने कटिंग करी लिवानू औने अहीं सेंटर माँ एक कट मारे जेवो जे सेंटर कट बने अने जियां सिलेईनु मार्कावे तियां पन आपड़े एक चटको मारी जेवो अने अहीं जे वाड़ों नु मार्किंग छे स्लिवनी जे मोड लंबाई छे तियां पन आपड़े एक कट करी जेवो अने यहां जे स्लीव नी मेन लंबाई छे तिया पन आपने एक कट करी देवो ते पची आगन आर्मोल माटे हवेज समझ आनू कि अहीं आपने बेपड उपाड़ी है तो नीचे ना पन बेपड छेक के नहीं एक चेक करी लेवा कारके गणी उखत आपने एम थाई कहीं आपने बेपड उपाड़ेला छे पन तो क्यारे कापड एरी तुन चोटी गई होई तो अपने ख्याल नथी आउतो अन्य जारे आपने करी चेक करी चे तो परफेक कपाई चे पन बिजा आथनी स्लीव रोंग थाई जाई छे एटला माटे आपने एकपकरनी आज़त हमेशा राखवाणी कि बेपड आपने उचकाविये छे तो निचे पन बेपड छेक के नाई एपन चेक करवानी हमेशा आज़त राखवी हवब ये पर करी एटलेस्ञें छे कि आपनी बन्ने स्लीव बन्ने आँचनी कटिंग थाई, कारके सामसामे छे हवे आपने कटिंग करी जेवू तो जो अहीं आरेते स्लीव ना आगनना अर्मोलनों शेफ कटिंग थाई जेए छे अबे ए वस्तु समझें कि अहीं स्लीवना आगन्न आरमोलनू आप जे कटिंग करियो छे तो सेना ज्वारा पर्फेक्ट थेयू छे स्लीव कटिंग स्केलना द्वारा आपड़े एक ज्वार माँ पर्फेक्ट थेयू छे परन्तु जो आपने आच्छे डो करवा जाई है तो क्या उपर थे जाई नीचे थे जाई आडो उड़ू थे जाई औने वारे गड़िये तमारे प्रेक्टिस करती रेवी पड़े एनकता बेतर छे कि आपने स्लीव कटिंग करवा माटे पन आएक टूल्स बनावेलू छे आड तुल्स नू आपणे स्लीव कटिंग करवा माटे हमेसा उप्योक करो आणरा थी तमने ए फाहिदो ज्यारे पन तमें कोईपन कश्टर्मनी स्लीव नो कटिंग करो तमें एक पिस्मक आपिओ, बेक पिस्मक आपिओ, पांत क्चि मा कापो, एक महीना पची आपो, छो मही अहीं आपने पूरो थाई छे, हवे आवनारा लेक्चर मा आपने अलग-अलग जे माप होई, तेमा कोईनी अपर चेस्ट अने मेंचेस में वज्यार डिफ्रेंट्स होई, तो पच्छी एना सेफ कई रिते लेवा, अने साइट टोक्स कई रिते लेवो, ए बद्दू आपने अलग-अलग लेक्चर मा समत्ता रहिशू, तो मरिये एक नवा लेक्चर साथे, या स्वजी तमारों द्यान दाखो, नमस्कार